अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से हों। आज हम बनाएंगे patisa या सोन पापड़ी कह लें। तो इसकी तरकीब कुछ इस तरीके से है। ये देखें, पैन लिया है मैंने, इसको फ्लेम पे रखा हुआ है, फ्लेम बहुत हल्का है। और इसमें मैं दो टेबल स्पून घी डाल रही हूँ। मैं देसी घी डाल रही हूँ, आप तो चाहें तो डालडा घी भी ले सकते हैं या चाहें तो ऑयल भी ले सकते हैं। ठीक है जी, आप पे डिपेंड करता है वो, उसका कोई इशू नहीं है। अब इसमें मैं ये देखिए मैदा लिया है मैंने एक कप भर के बिल्कुल काट के, ठीक है ना। और दो टेबल स्पून भर के मैंने लिए हैं बेसन के। और इसे हम बहुत हल्की फ्लेम पे फ्राई करेंगे, तकरीबन आठ से दस मिनट लग जाएंगे इसको फ्राई करने में। और इसको हम मुसलसल चमचा हिलाते रहेंगे, इसको रोकिएगा नहीं, इसलिए कि अभी तो इतना गर्म नहीं है, मगर ज़्यादा गर्म हो जाएगा तो अगर ये नीचे की तरफ से बैठ गया तो ये जल जाएगा। ठीक है, कलर इसका चेंज हो जाएगा। कलर चेंज नहीं करना, खुशबू आने तक इसको बहुत अच्छे से भून लेंगे हम इसको। ये देखिए जी, हमारा भुनना शुरू हो चुका है ये। और देखें ये दानेदार हो गया इस तरह से, तो इसका मतलब है कि ये भुनना शुरू हो गया और इसकी बहुत ही अच्छी सी प्यारी सी महक भी आनी शुरू हो गई है। अच्छा जी, अब इसको हम भू छान लेंगे इस भुने हुए बेसन और मैदे को। ये देखें इस तरह से एक खुला बर्तन मैंने ले लिया है और इसको मैं इस तरह छलनी में डाल के अच्छी तरीके से छान लूँगी, ताकि इसमें अगर कोई लम्स, कोई गुठली वगैरह कुछ हो या अगर कोई कचरा भी हो तो ये देखें इस तरह से ये गुठलियाँ सी रह गई हैं इसमें, ये मैंने निकाल दी हैं। अब इसे हम करेंगे एक तरफ। अब हम दूसरा पैन लेंगे, ये देखें, और इसका फ्लेम भी बहुत हल्का रखा हुआ है, आपको नज़र भी आ रहा होगा। इसमें एक कप और दो टेबल स्पून मैंने चीनी ली है और वन फोर्थ कप मैं इसमें पानी डालूंगी। ठीक है जी, और इसको हम मेल्ट होने के लिए रखेंगे ताकि चीनी मेल्ट हो जाए। इसका हमें शीरा बनाना है। और एक टेबल स्पून मैं इसमें लीमू डाल रही हूँ, लीमू का रस डाल रही हूँ। ठीक है जी, चाहे अभी डाल लें या मेल्ट, चीनी मेल्ट होने के बाद डाल दें, वो कोई ऐसे ख़ास मसला नहीं है। तो ये मैंने शुरू में डाल दी है और इसको हम मेल्ट करेंगे। जब चीनी हमारी मेल्ट हो जाएगी तो फिर इसे हम चलाना शुरू कर देंगे। ये देख लें, फ्लेम हमारा बहुत ही हल्का है, मीडियम है, आपको बहुत अच्छे से नज़र आ रहा होगा। और ये साइड से हल्के हल्के से शुगर जो हमारी जो चीनी है हल्के हल्के से पकनी शुरू हो गई है। अच्छा जी, एक ये देखें मैंने ये थाल लिया है इस तरह से, इसमें ये एक टेबल स्पून मैंने ऑयल डाल के इसको ग्रीस कर लिया है, क्योंकि जब ये हमारी चाशनी पक जाएगी तो ये हम इसके अंदर ट्रांसफ़र कर देंगे। तो ये देखें, शुगर हमारी मेल्ट हो गई है। ये देखें, बबल्स ऊपर आ गए हैं और इसको हम हम हल्के हल्के से चलाते रहेंगे वक्फे वक्फे से। ठीक है, इसको मुसलसल चलाने का कोई वो नहीं है, इसको हल्के हल्के से आहिस्ते आहिस्ते हम चलाते रहेंगे बहुत एहतियात के साथ कि शुगर अगर उछल के अगर गिर जाए हाथ वगैरह पे तो ये काफ़ी आपका हाथ जल सकता है। अच्छा जी, ये देखें, अब चाशनी जो है, ये जो है, ये बननी शुरू हुई है तो इस तरह से हम पानी में इसको चेक कर लेंगे एक से दो दफ़ा। तो ये देखें, अभी हमारी चाशनी सही से बनी नहीं है, ये मैं आपको दिखा दूँ। ये इस तरह उंगली घुमा के इसको हम उठा रहे हैं तो ये अच्छे से नहीं उठ रही है, ये देख लें। ठीक है जी? तो इसका मतलब कि अभी चाशनी हमारी अच्छे से तैयार नहीं हुई है तो इसको अभी हम और पकाएंगे एक से दो मिनट के करीब। तो ये देखें, झाग किस तरह से बन रहे हैं। हल्का हल्का सा कलर भी चेंज हो गया है, इसको हम दोबारा चेक कर लेते हैं। तकरीबन तीन से चार मिनट हो चुके हैं। ये देखिए ये देखिए, ये बबल सा बन गया है, ये देखें आप अच्छे तरीके से। ये देख लें, चाशनी हमारी कड़क होने की सूरत में है, ये देख लें। बिल्कुल अच्छे तरीके से हमारी चाश बन गई है। अब इसको हम निकाल लेंगे और कलर भी बहुत अच्छे से चेंज हो गया है। आपको वाज़े तौर पे नज़र आ रहा है, ये देखें मैं आपको चला के भी दिखा देती हूँ। तो इसको अभी हम थाल में निकाल लेंगे और इसको तकरीबन चार से पाँच मिनट के लिए हम ऐसे छोड़ देंगे ताकि ये थोड़ा ठंडा हो। फिर इसके बाद हम इसे इकट्ठा करना शुरू करेंगे। जो ये जो हम शीरा बनाते हैं, ये बहुत ही ज़्यादा गर्म होता है। अगर ये हमारे हाथ पे लग जाए तो वहाँ से खाल बहुत ज़्यादा जलने का भी डर रहता है और अमूमन खाल ऐसा होता है कि हट भी जाती है वहाँ से। तो इस चीज़ को बहुत ज़्यादा ख्याल से आप कीजिएगा एहतियात के साथ ताकि आपके हाथ वाथ ना जल जाएं। ये देखिए, इस तरह से मैंने इसको इकट्ठा कर लिया है, थोड़ा ठंडा हो गया है। तो अभी जब इसको हाथ लगाने जैसी पोजीशन होगी तो मैं इसको इकट्ठा करके हाथ में उठा लूँगी। अभी कुछ और मुझे थोड़ा सा गर्म ये लग रहा है, ये देखें, इस तरह से मैंने इसे इकट्ठा कर लिया है। अब ये देखिए और ठंडा हो गया है, अब इसे हम उठा लेंगे इस तरह से करके। हाथ पे हल्का सा घी लगा लिया है मैंने, ये देखें इस तरह से, ताकि ये हाथों पे चिपके ना, और इसको मैं उठा लूँगी।
ये देखिए, अब इस तरह से हम इसे खींच खींच के 10 से 15 दफ़ा इस तरह से करेंगे। ये देखिए शाइनिंग सा हो गया है, कलर इसका चेंज हो जाएगा। 10 से 15 दफ़ा लाजमी कीजिएगा ताकि इसमें लचक आ जाए और इसका कलर भी चेंज हो जाए। ये देखिए, अब इस तरीके से इसे हम एक रिंग की सूरत में बना लेंगे, दोनों सिरों को मिलाकर। और ये जो हमने मैदा और बेसन भून के रखा था, फ्राई करके रखा था, इसके अंदर इसको डाल के इस तरीके से गोल गोल बनाएंगे। देखें हर दफ़ा हम इस तरह से पलट देंगे ताकि ये वापस एक रिंग की सूरत इख्तियार कर ले। और ये जो मैदा है इसको वाप इसके ऊपर डालते चले जाएंगे ताकि ये अंदर अपने जब्स कर ले। ऐसे ही करेंगे हम तकरीबन 10 से 12 दफ़ा या इससे भी ज़्यादा अगर ज़रूरत पड़े तो हम कर सकते हैं, उसका कोई इशू नहीं है। मगर ये है कि ये मैदा तकरीबन कोशिश होगी हमारी कि सारा मैदा जो है ये इस चास के साथ लिपट जाए और ये इसमें जब्ज़ हो जाए, ये इसको सारा कवर कर ले। ये देखें इस तरह से आराम आराम से इसको फैला के इसको टूटने नहीं देना है। बहुत एहतियात से हम इसको इस तरह से घुमा घुमा के पलटते चले जाएंगे। बहुत एहतियात से चारों तरफ से इसको खींचेंगे हम। ये देखिए, और आपको दिख रहा होगा कि किस तरह से इसके लच्छे बनना शुरू हो गए हैं। ठीक है जी, देखिए एक एक लच्छा आपको वाज़े तौर पे नज़र आ रहा होगा। इसी तरीके से हम करते रहेंगे। ये देखिए तकरीबन ये तैयार ही है हमारा बनने के इसमें। और इसको हमने देखें इस तरह से अलग-अलग कर लिया है। ये बेहतरीन तरीके से हमारे लच्छे तैयार हो गए हैं। ठीक है जी, अब इसे हम किसी भी सांचे के अंदर कोई छोटी प्याली या कोई ऐसे बर्तन हो, जैसे छोटा सा गिलास हो, उसमें लेकर इसको हम इसका कप बना लेंगे। ये ज़रा सा मैदा हमारा बच गया है, इसको हम निकाल देंगे अलग से। ठीक है जी, ये देखें पिस्ते मैंने लिए हैं, आप चाहें तो बादाम भी लें। इस तरह से क्रश कर लिए इनको और ये लच्छे हम इस तरह से इसमें डाल के हल्का सा प्रेस कर लेंगे और इसको बाहर निकालेंगे तो ये एक कप की सूरत इख्तियार कर लेगा। तो तमाम patisa हम ऐसे ही बनाएंगे। ये देखें कितना शानदार और बेहतरीन बना है, बिल्कुल बाज़ार की तरह। तो बाज़ार से लाने की अब बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है, बहुत ही कम ही टाइम में बन जाएगा, इतना टाइम नहीं लगेगा हमें ये बनाने के लिए। तो इसको हम बना के रख सकते हैं। अमूमन दोपहर के खाने के बाद कुछ मीठा खाने की ज़रूरत पड़ती है हमें, तो ये हम थोड़ा सा ले सकते हैं खाने के लिए जी। और मेहमानों के सामने भी सर्व कर सकते हैं।
ताकि मेहमान आएँ तो आपकी तारीफ़ करें कि वाह, आपने क्या शानदार बनाया है। अच्छा जी, ये देखें, इसी तरह से सब बना लूँगी मैं। तो आप मेरी इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिएगा और हमें कमेंट्स बॉक्स में बताइएगा कि आपको कैसे लगी हमारी रेसिपी। हमें दुआओं में याद रखिएगा, हमारे चैनल को लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें। अल्लाह हाफिज़।